हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम एंकल पे एक बॉन होती है जिसको हम बोलते हैं टेलस। ये जो बॉन होती है एंकल जॉइंट का एक हिस्सा बनाती है और इसके बहुत सारे अलग-अलग एस्पेक्ट होते हैं, इसके फ्रैक्चर होने पर अलग-अलग परेशानियां होती हैं। तो आज के वीडियो में हम उसको समझेंगे। ये बोन बड़ी कॉम्प्लिकेटेड एनाटमी के साथ जुड़ी हुई होती है, मतलब कि ये बोन के अंदर बहुत सारे अलग-अलग खांचे बने हुए होते हैं जिनको हम फैसेट्स बोलते हैं, जो कि अपने से ऊपर वाली बोन से जुड़ती है, अपने से साइड की बोन से जुड़ती है, अपने से नीचे की बोन से जुड़ती है। और इसके अंदर जो ब्लड सप्लाई यानी खून का दौरा होता है वो बड़ा ही पिक्यूलियर टाइप का होता है। तो एक ख़ास जगह पे अगर ये बोन टूटती है तो इस बोन की ब्लड सप्लाई के डेड होने के चांसेस होते हैं, जिसे हम एवीएन बोलते हैं। तो हमें इस फ्रैक्चर में उस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ता है। आसपास की बहुत सारी बोन से जुड़ने की वजह से इस हड्डी का मैक्सिमम हिस्सा, लगभग सत्तर परसेंट हिस्सा कार्टिलेज से ढका हुआ होता है। कार्टिलेज एक वो कवरिंग होती है, एक चिकनी कवरिंग होती है कि जो एक ग्लाइड करने के लिए, फिसलने के लिए दूसरी बोन को एक सरफेस देती है। तो वो इस बोन के ऊपर सत्तर परसेंट हिस्से पे कार्टिलेज लगी हुई होती है। ऊपर की तरफ ये बोन जो है लोअर एंड ऑफ टिबिया, जो ऊपर की लॉन्ग बोन होती है पैर की, उससे जाके कनेक्टेड होती है कार्टिलेज के थ्रू। और नीचे की तरफ बेस में ये बोन कैल्केनियम बोन से जुड़ी हुई होती है कार्टिलेज के थ्रू। इतनी सारी कार्टिलेज होगी तो अगर इस बोन में कोई भी फ्रैक्चर होता है तो वो इस कार्टिलेज को डैमेज करेगा, क्योंकि इतने सारे जगह ये बोन दूसरी हड्डियों से जुड़ती है तो जहाँ जहाँ की कार्टिलेज ख़त्म होगी वहाँ वहाँ जोड़ों में गठिया बाय का असर आ जाएगा। गठिया बाय का मतलब है कि जो कार्टिलेज घिस जाएगी तो वो पेनफुल हो जाएगी एरिया, उसमें स्वेलिंग जल्दी आ जाती है इस तरीके के फ्रैक्चर्स के अंदर। वो मूवमेंट करेंगे तो वो पेनफुल होते हैं इस फ्रैक्चर के अंदर। इसीलिए इस प्रकार के फ्रैक्चर में आर्थराइटिस का डेवलप होना सबसे कॉमन प्रॉब्लम होती है, क्योंकि इतने सारे हिस्से में कार्टिलेज होती है। अगर इस बोन को समझने की कोशिश करें तो इसको अलग-अलग हिस्सों में बांटा गया है। जो सबसे आगे वाला हिस्सा होता है उसको हेड बोलते हैं, उसके जस्ट पीछे वाले हिस्से को नेक बोलते हैं, उसके पीछे वाले हिस्से को बॉडी बोलते हैं। उसमें दो तरीके के प्रोजेक्शंस निकले हुए होते हैं। एक तो साइड में जो प्रोजेक्शन होते हैं उनको लैटरल प्रोसेस बोलते हैं, जो साइड में निकलते हैं। जो पीछे की तरफ प्रोजेक्शन होता है उसको पोस्टीरियर प्रोसेस बोलते हैं। जो ब्लड सप्लाई होती है पीछे की तरफ से जो आर्टरी आ रही होती है वो लगभग दो तिहाई हिस्से टेलस को सप्लाई करती है, जिसके कई सारे छोटे-छोटे और भी पार्ट्स होते हैं। तो जो एवीएन होता है, एवैस्कुलर नेक्रोसिस होता है, यानी कि अगर ये ब्लड सप्लाई फ्रैक्चर होने के बाद ख़त्म हो गई है तो ए का मतलब है एब्सेंट, वैस्कुलर का मतलब है वैस्कुलरिटी, कि फ्रैक्चर होने के बाद अगर एवैस्कुलरिटी डेवलप हो रही है, ब्लड सप्लाई ख़त्म हो रही है, तो वो बोन डेड हो जाएगी। तो इसी को हमें मेंटेन करने की ज़रूरत होती है कि फ्रैक्चर होने के बाद बोन को सही तरीके से जोड़ा जाए और देखा जाए बाद के सीरियल एक्सरेज में कहीं सही से जोड़ने के बाद भी ब्लड सप्लाई ख़त्म तो नहीं हो गई है। इस चीज़ का इस बात पे भी निर्भर करता है कि जब फ्रैक्चर होने के बाद जो बोन के पीसीज हैं वो कितना एक दूसरे से ज़्यादा अलग हो गए हैं और कितनी बुरी तरीके से टूटे हैं। जितना ज़्यादा दूर होंगे और बुरी तरह से टूटेंगे उतने ही ज़्यादा उसमें ब्लड सप्लाई के ख़त्म होने का डर रहता है। इसीलिए जब हम टैलस का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं फ्रैक्चर का, तो जो सबसे कम सिवियरिटी का फ्रैक्चर होता है टाइप वन का, उसमें ब्लड सप्लाई जाने का डर सबसे कम होता है। और जो सबसे ख़राब फ्रैक्चर होता है जिसे हम टाइप फोर का बोलते हैं, हॉकिंस टाइप का टाइप फोर, उसके अंदर लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट केसेस के अंदर ब्लड सप्लाई चली जाती है और बोन डेड हो जाती है। क्लासिफिकेशन एक तरीके से हमें प्रोग्नोसिस यानी कि आउटकम कैसा होगा फ्रैक्चर के जुड़ने के बाद, उसके बारे में हमें बताता है। मेनली इस प्रकार की चोट तब लगती है जब आप कहीं ऊंचाई से नीचे की तरफ गिर रहे हैं और आपका पैर जो है वो ऊपर की तरफ मुड़ा हुआ है, यानी कि जो टोज़ हैं सारे के सारे अगर वो ऊपर की तरफ मुड़े हैं और एड़ी नीचे की तरफ चली गई है, जिस मूवमेंट को उस मूवमेंट के अंदर ये फ्रैक्चर सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि ऊपर की बोन को एक तरीके का एज मिल जाता है नीचे की टैलस बोन पे दबाने के लिए और टैलस नेक का फ्रैक्चर देखा जाता है। ज़्यादा कॉमन तो टैलस नेक में होता है कि जब हम फुट को ऊपर की तरफ करते हैं या एंकल को ऊपर की तरफ करते हैं और ऊंचाई से गिरते हैं, पर बॉडी में भी फ्रैक्चर हो सकता है डायरेक्ट एक्सियल कंप्रेशन की वजह से, यानी कि ऊपर वाली जो बोन होती है लेग में टिबिया, वो जब नीचे टैलस को दबाएगी तो डोम यानी कि टैलस की बॉडी में भी फ्रैक्चर हो जाता है उस जगह। जैसे हमने बात की थी कि टैलस के साइड में दो प्रोसेस निकली होती हैं जिनको लेटरल प्रोसेस बोलते हैं, तो ये भी कई बार फ्रैक्चर होने के चांसेस रहते हैं इनके, और ज़्यादातर केसेस में लगता है कि ये शायद एंकल स्प्रेन है, पैर में मोच आई है और मोच का दर्द है, पर एक्सरे में ये इतनी फाइन सी लाइन दिखती नहीं है, तो इसलिए ये फ्रैक्चर मिस भी हो जाता है। तो अगर बहुत ज़्यादा पेन और स्वेलिंग है तो ये वाला फ्रैक्चर भी हो सकता है। इस प्रकार के फ्रैक्चर को एक्सरे में मिस कर देते हैं तो सीटी स्कैन में आप पता लगा सकते हैं अगर शक है कि लेटरल प्रोसेस का फ्रैक्चर तो नहीं हो गया है। ऐसे ही हमने बात की थी टैलस में पीछे की तरफ भी एक प्रोसेस निकली होती है जो कि रेयरली फ्रैक्चर्ड होती है और वहाँ पे कोई इंटरवेंशन करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो कोई भी इंजरी को डिफ़ाइन करने के लिए कि कितनी ज़्यादा है और किस तरीके की है, उस क्लासिफिकेशन से हम उन इंजरी को समझ पाते हैं। तो हॉकिन क्लासिफिकेशन होता है टैलस की नेक के लिए, पूरी टैलस के लिए, नेक के लिए जो फ्रैक्चर्स होते हैं। तो टाइप वन का मतलब है कि फ्रैक्चर होने के बाद बोन सबसे कम हिली है अपनी जगह से, और टाइप फोर का मतलब है पूरी तरीके से बोन अपनी जगह से हिल गई है। तो सिवियरिटी ऑफ इंजरी का पता चलता है। टाइप वन का मतलब है चोट कम लगी है, टाइप फोर का मतलब है कि ज़्यादा लगी है।
टाइप वन का मतलब है नॉन डिस्प्लेस्ड, अपना जगह हिला नहीं है फ्रैक्चर मूवमेंट। टाइप टू के फ्रैक्चर्स में क्या होता है कि फ्रैक्चर हिल गई है अपनी जगह से और उसके नीचे का जो जॉइंट है टिबिया के बीच में और टेलस के बीच में, उसमें थोड़ा सा हिल गया है, सबलक्सेशन या डिसलोकेशन टाइप से हो गया है। टाइप थ्री के फ्रैक्चर्स के अंदर डिस्प्लेसमेंट और ज़्यादा है और टेलस ऊपर से भी हिल गई है और नीचे का जो जॉइंट होता है टेलस के नीचे कैल्केनियम के साथ वो भी हिल गया है। टाइप टू में सिर्फ नीचे का हिस्सा हिलता था, इसमें ऊपर टिबिया के साथ जो कनेक्शन है Talus Bone का वो भी हिल गया है और एवीएन होने के चांसेस, ब्लड सप्लाई डिस्टर्ब होने के चांसेस भी नब्बे परसेंट तक हो गए हैं। टाइप फोर का जो फ्रैक्चर होता है उसके अंदर न केवल फ्रैक्चर होता है, उसके साथ साथ जो बोन होती है वो कम्प्लीटली अपने आसपास की ऊपर नीचे और साइड की बोन से डिसलोकेटेड हो जाती हैं। जैसे ऊपर की तरफ टिबिया बोन होती है वहाँ से डिसलोकेट हो जाएगी नीचे कैल्केनियम से, और आगे की तरफ जो बोन होती है नेविकुलर वहाँ से भी अलग हो जाएगी। ये सबसे ख़राब वैरायटी का फ्रैक्चर होता है जिसमें मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि ब्लड सप्लाई ख़त्म हो गई होगी इसकी पूरी और बोन डेड हो जाएगी बाद में। तो इसीलिए सिवियरिटी ऑफ क्लासिफिकेशन से हमें पता लगता है कि आउटकम कैसा आने वाला है। तो नेक के अलावा जो दूसरे पार्ट होते हैं उसमें पोस्टीरियर प्रोसेस के टूटने पे तो कोई ख़ास बात नहीं होती है, ज़्यादातर केसेस में कोई सर्जरी नहीं करनी पड़ती, प्लास्टर से ठीक हो जाता है। पर जो लेटरल प्रोसेस का फ्रैक्चर होता है जिसको स्नो बोर्डर फ्रैक्चर भी बोलते हैं, जो स्नो में बोर्डिंग करते हैं उन लोगों को ज़्यादा देखा जाता था, उसके नाम पे पड़ा है। तो जो लेटरल प्रोसेस का फ्रैक्चर अगर टिप पे हल्का सा हुआ है, अपनी जगह से हिला नहीं है, तो प्लास्टर में बात बन जाती है। अगर छोटा सा ही फ्रेगमेंट है, हिल गया है, पेन कर रहा है बाद में भी, प्लास्टर के बाद भी, तो उसको एक्सरसाइज करके निकाला जा सकता है। अगर बड़ा फ्रेगमेंट है तो सर्जिकल इंटरवेंशन किया जाता है, अपनी जगह नहीं है तो। मेन बात होती है कि अगर बड़ा लेटरल प्रोसेस का फ्रैक्चर होता है तो उस कंडीशन के अंदर ये एक जॉइंट के इन्वॉल्व करता है, जो सब टेलर जॉइंट है, क्योंकि नीचे कैल्केनियम के साथ जुड़ा हुआ होता है, तो उस सिचुएशन में इसको फिक्स करा जाता है। और अगर ये छोटा सा माइन्यूट फ्रेगमेंट है और ये प्रॉब्लम कर रहा है तो इसको निकाला जा सकता है, नहीं तो प्लास्टर में ठीक हो सकता है। पोस्टीरियर प्रोसेस का जो फ्रैक्चर होता है नॉर्मली सर्जरी की जरूरत नहीं पड़ती है, बट वहाँ पे दो अलग अलग ट्यूबरकल के बीच में से फ्लेक्सर हेलुसिस लॉन्गस का टेंडन निकल के जाता है। और ये इंजरी भी ऐसी होती है कि नॉर्मली एक्सरे पे मिस हो जाती है, क्योंकि वो साइड इतनी क्लियरली एक्सरे प्रोजेक्शंस में दिखती नहीं है, माइन्यूट फ्रैक्चर होता है तो पता नहीं चलता है, तो उसको सोचा जाता है कि पैर में स्प्रेन आया होगा। क्योंकि इस बोन के अंदर नेक में फ्रैक्चर होने के बाद एवीएन होने के चांस यानी कि वैस्कुलरिटी के लॉस्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो एक्सरे में एक साइन देखा जाता है जिसको हॉकिन साइन बोलते हैं। हॉकिन साइन देखने का तरीका यह है कि आप एक एक्सरे का व्यू कराते हैं, मोर्टिस व्यू जिसे बोलते हैं, और प्लास्टर के छः हफ्ते बाद जब देखा जाता है कि जो टैलस की डोम होती है वहाँ पे अगर एक रेडियोल्यूसेंसी दिख रही है, इसका मतलब है कि वहाँ ब्लड सप्लाई अभी है और वहाँ पर एवीएन नहीं हुआ है। तो एक अच्छा प्रोग्नोस्टिक साइन माना जाता है कि ब्लड सप्लाई लॉस नहीं हुई है। हालांकि अगर ये साइन नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं माना जाता कि एवीएन हो गया है, यानी कि वैस्कुलरिटी ख़त्म हो गई है, बट ये एक एडिटिव वैल्यू है कि जिससे पता लग जाता है कि वैस्कुलरिटी अभी है। हाँ, शक हो जाता है कि हॉकिन साइन सिक्स वीक के बाद भी नहीं आया तो हो सकता है वैस्कुलरिटी चली गई हो, तो एमआरआई कराने का एक सिचुएशन बन जाता है। तो जब हम इस फ्रैक्चर को अनडिस्प्लेस्ड है, टाइप वन हॉकिन फ्रैक्चर है, प्लास्टर में ठीक कर रहे हैं, तो हमें छः हफ्ते के लिए वेट नहीं डालना होता है। छः हफ्ते के बाद में एकदम से हमें एवीएन का शक नहीं होता है कि एवीएन हुआ है या नहीं हुआ है। वो और तीन से छः महीने के पीरियड में देखा जा सकता है। अगर हमें एक्सरे में चेंजेस दिख रहे हैं कि स्क्लेरोटिक वाइट डेंस एरिया दिख रहा है, और उसके ज़्यादा ऐसा भी नहीं है कि आप वेट ना रखवाएं छः हफ्ते के बाद भी, ये देखने के लिए कहीं एवीएन ना हो जाए इस डर से। एवीएन होना होगा तो वो ब्लड सप्लाई के ऊपर डिपेंड करता है, इसीलिए छः हफ्ते के बाद ग्रेजुअल वेट बियरिंग कराई जाती है और अगर शक होता है तो तीन से छः महीने पे एक्सरे के साथ साथ एमआरआई कराया जा सकता है। इस इंजरी को देखने के लिए एक्सरेज कराए जाते हैं, अलग-अलग व्यूज़ में कराए जाते हैं, एपी, लैटरल व्यू और एक कैनाल व्यू होता है।